Hello friends, this is Akshay. तो आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट के लिए, जिसमें कि हम चेक करने वाले हैं कि जब हमारा फंक्शन अब हम वो बनाएंगे जब हमारा वेरिफिकेशन कोड बटन पे क्लिक होगा। तो उसके लिए हम यहाँ पर आ जाते हैं और यहाँ पे फंक्शन बना लेते हैं, function on verify code submit. यहाँ पे जो फंक्शन कॉल हो रहा है ये कॉल हो रहा है जब हमारा ऑन वेरीफाई कोड सबमिट, यानी कोड जब सबमिट होगा, ओके, वेरिफिकेशन कोड सबमिट होगा तब क्या काम होगा। तो चलिए वो कर लेते हैं। E dot prevent, यानी जो बाय डिफॉल्ट नेचर होता है वो हम हटा दे रहे हैं, डिफॉल्ट। ओके, I hope मैंने स्पेलिंग सही लिखी है। हाँ ठीक है, स्पेलिंग सही लिखी है। इफ, अब यहाँ पर हमें जो चेक करना है, not not get code from user input, अगर ये हमारी गलत होती है तो क्या होना चाहिए? तो हमारा जो वेरिफिकेशन कोड है अगर वो गलत नहीं है, डबल not लगा दिया तो गलत नहीं है यानी कि ट्रू होगा, तो हमारा window dot verifying code equal to true हो जाए, window dot verifying code equal to true हो जाए। ठीक है, इसके बाद हमारा अपडेट क्या हो जाए, वेरिफिकेशन कोड बटन का यूआई, कोड बटन का यूआई अपडेट हो जाए, वेर कोड इक्वल टू। अब इसमें हम लोग क्या लेंगे, जो हमने कोड डाला है, यूजर ने कोड डाला है, वो हम यहाँ पे ले लेंगे अगर वो गलत नहीं है तो। ऑलराइट, तो तभी ये अंदर इस फंक्शन के अंदर हम if condition के अंदर आ पाएंगे। तो ऑलराइट, तो ये कोड के अंदर आ जाएगी वैल्यू। Then आएंगे हम confirmation result dot confirm in braces code dot then function, और इसके अंदर हम पास कर देते हैं हमारा रिजल्ट। ओके, अब यहाँ पर हम चेक करेंगे where user equal to result dot user window verifying code equals to false। Okay, जब हमारा ऑथेंटिकेट हो जाएगा तो यहाँ पे हम जब हमारा कंफर्मेशन हो जाएगा तो ये वेरीफाइंग कोड खत्म हो जाना चाहिए। That is what we are doing here. Okay, तो यहाँ पर हमारा वो फॉल्स हो जाएगा। जैसे ही फॉल्स होगा तो हमारा जो वेरिफिकेशन कोड यूआई है, फॉर्म का यूआई है, वो अपडेट हो जाना चाहिए। कोड का फॉर्म यूआई अपडेट हो जाना चाहिए। Update verification code form UI, यहाँ पे हम उसको अपडेट कर देंगे। ठीक है, ओके, मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ कि मैं कहाँ से ला रहा हूँ ना, आप कंफ्यूज रहेंगे। ये है हमारा जो वेरिफिकेशन कोड का, तो ये हमने यूज़ किया है अभी तक। ठीक है, तो यहीं से हमको बेसिकली ये पता चलेगा कि हमारा कोड काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो गड़बड़ हो गई थी, तो डॉट कैच क्या करना है, हमें एरर देखनी है। अगर कोई एरर इनकेस आ जाती है तो हम क्या करने वाले हैं। यहाँ पे हमने ऐड किया फंक्शन, फंक्शन के अंदर हम लोग चेक करेंगे एरर, राइट। तो यहाँ पे सेम जैसे हमने ऊपर करा था, console dot error, console dot error में हम लोग चेक करेंगे, एरर मैसेज देंगे, error while checking Error while checking the verification code, ठीक है। और यहाँ पर एरर आ जाएगी और उसको हम पास कर देंगे, ठीक है। तो इतना हमारे पास हो गया। और एक विंडो डॉट अलर्ट हम दे देते हैं, अलर्ट मैसेज आ जाएगा, अलर्ट हम दे देते हैं error while checking the verification code, error while checking the verification code, error dot code plus plus error dot message। जैसे हमने लास्ट में हमने किया सेम हमने पूरा वैसे ही इसको रखा है। ओके, एरर डॉट मैसेज। इसके बाद हम लास्ट क्या करेंगे, विंडो डॉट वेरीफाइंग कोड को फॉल्स कर देंगे क्योंकि वेरीफाई नहीं हो रहा, ठीक है। और हमारा फिर से अगर ये गलत हो जाता है तो साइन इन बटन यूआई, क्योंकि हमने वेरीफाई तो किया नहीं, हमारा कोड तो काम किया नहीं, वेरिफिकेशन कोड गलत है, तो हमारा वापस से सब कुछ अपडेट हो जाना चाहिए। तो हम लोग यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड बटन को भी अपडेट कर देंगे, ठीक है। सो फिलहाल ये इस तरह से होगा। ऑलराइट, सो मैं नेक्स्ट पार्ट में इसको और आगे लेके जाता हूँ। तो आगे हम कैंसिल बटन का कोड बनाएंगे, तो इसको मैं यहाँ पे स्टॉप कर देता हूँ वीडियो को, और आगे मैं आपसे नेक्स्ट पार्ट में कैंसिल बटन का कोड बनवाऊंगा, ठीक है।